बिल्वाड़ा रखद करीब 3 मास से नगर परिषद सबापती को लेकर चल रे गतीरोध पर मंगलवार देर्ण विराम लग गया सबापती के पत पर सरकार ने दीपी का कवर को मनुनित किया निवनिक्तिक सबापती ने बुद्वार को पदवार मंतरचार के साथ ग्रैंड किया इस मौके पर कारवाक कमिशनर ने दीपी का कवर को सबापती का पदवार ग्रैंड करवाया मैं निक्ति सभापति दीपी का कवन ने का कि मुझे जो सरकार और हिस्तानी नीताओं ने जो जिम्मेदारी दी है उस पर खरा उतरने का प्रयास करूँगी इसके साथ ही शेहर में विकास के लिए सभी पार्शोदों के साथ मिलकर काम करेंगे आने वाले समय में शेहर को कच्छी बस्ती मुँख्ष कराने के लिए काम करेंगे और इन बस्तियों को समाने बस्ती की शेणे में लाएजाएगा इसके साथ ही शेहर में आवारा परशो और सडक नाली जैसी समस्याओं से मुख्ष करवाने का प्रयास किया जाएगा भारती जनता पार्टी ने आज जो ये मुझे जिम्मेदारी सोपी है उसके लिए मैं जो उनका आभार व्यक्त करती हूँ जिले के अध्यक साब, MLA साब, सांसर साब और मेरे सभी साथी पारशत भाईयों और बेनों का मैं बहुत ही आभार व्यक्त करती हूँ कि उन्होंने मुझे पर विश्वास जताया और इस जिम्मेदारी को मेरे को निभाने का मुका दिया और मेरा ये प्रयास रहे गाए कि मैं उन सब को साथ में लेके जो पूरा जिम्मेदारी पूरे अच्छे से निभाऊंगी मेरी सब प्रात्मिक्ता यही रहेगी कि सबसे पहले तो स्वस्ता की और मेरी प्रात्मिक्ता रहेगी क्योंकि जो मेरा वाड है वो पूरा पिछड़ा हुआ है, इल्ट्रेड है, कच्ची बस्ती है उसमें, तो उसमें सबसे ज्यादा मतलब उसी की नीड है, सोचाले, रोड, नालिया, और जो भी मतलब जिससे जनता प्रभावीत हो रही है, जो भी रुके हुए काम है, उनको भी मतलब पूरा करेंगे, अभी तो कोई योजना वैसे बना ही नहीं है, लेकिन अब अब जैसे अब अपनी जिम्मेदारी मिली है, तो अब इसके उपर पूरा सबसे के साथ मिलकर चर्चा करके, उस पर पूरा मतलब योजना बनाएंगे, और उसको अमल में लाएंगे.